नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel excellent गुरु पर। साथियों, मैं हूं राकेश सिहाग और हमेशा की तरह दमदार क्लास लेकर के आपके सामने हाजिर हुआ हूं। आज हम क्लास नंबर 20 करने वाले हैं। उन्नीस क्लास हमारी कंप्लीट हो चुके हैं। जो हमारा रेलवे रेलवे का पीवाईक्यू जो बैच चल रहा है, समुद्र मंथन जिसका नाम मैंने रखा है, उसका ये 20 नंबर वीडियो है। इससे पहले मैंने उन्नीस वीडियो कंप्लीट करवा दिए। अगर आपने पीछे के वीडियो नहीं देखे हैं तो साथियों पीछे के वीडियो भी आप देख लीजिए। क्यों? उसका कारण क्या है? उसका कारण यह है कि अगर आप पीछे से देखते हो तो मैं प्रत्येक वीडियो में तो जो डिस्कशन आपको बताता हूं उसमें बहुत अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट आपको बता रहा हूं, जिसके आधार पर बहुत सारे क्वेश्चन आप कर सकते हो। और रेलवे का जो पैटर्न होता है उसके अंदर यही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यानी कोई भी आपका पीवाईक्यू है उसमें से जो ऑप्शन है उस ऑप्शन में से क्वेश्चन बना के आपको दे देते हैं एग्जाम के अंदर, और आप वो गलत भी कर देते हो। तो अब आपको घबराने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आपका भाई आपके लिए अच्छा कंटेंट तैयार कर रहा है। रात को लेट लेट मतलब बहुत लेट तक मैं आपके लिए कंटेंट तैयार करता हूं और मुझे अच्छा भी लगता है आपके लिए कंटेंट तैयार करने में, आपको पढ़ाने में, क्योंकि आप सपोर्ट भी कर रहे हो। और जिस दिन आपको एक सीट मिलेगी उस दिन मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी। या आप कोई सुझाव देना चाहिए ना मेरे को इस क्लास के बारे में, तो आपका कमेंट है वो आमंत्रित है, कमेंट सेक्शन खुला है, वहां आप कोई सुझाव दे सकते हैं। तो ज़्यादा देरी नहीं करते हुए क्लास को स्टार्ट करते हैं और क्लास में बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है साथी कि एक लड़का 120 न्यूटन भार के एक बक्से को 2 मीटर की ऊंचाई तक उठाता है उठाता है तो उसके द्वारा किया गया कार्य कितना है। यानी ये क्वेश्चन मैं आपको पीछे भी करवा चुका हूं, ऐसा कैसा क्वेश्चन फिर से डिस्कस करते हैं। इसमें आपको दे रखा है m का मान, यानी कहने का मतलब यह है कि इसमें एक भार है, उस भार का कितना मान दे रखा है आपको 20 न्यूटन, 120 न्यूटन। यानी जो आपका भार है, भार, उस भार को आप पृथ्वी के ऊपर क्या मान सकते हो, द्रव्यमान भी मान सकते हो। भार जो होता है और द्रव्यमान जो होते हैं ये पृथ्वी के ऊपर समान होते हैं। अंतरिक्ष में इनका मतलब मान है वो बदल जाता है, इसलिए पृथ्वी की बात यहां पर हो रही है, इसलिए भार को हम क्या मान सकते हैं, द्रव्यमान। और द्रव्यमान को हम क्या लिखते हैं, एम लिखते हैं। एम का मान हमें दे रखा है 120। क्लियर है बात है, 120। यहां पर तो आपको न्यूटन दे रखा है, लेकिन आप केजी लिख सकते हो, क्योंकि केजी और न्यूटन पृथ्वी के ऊपर बराबर होते हैं। भार का जो मात्रक होता है वो आपका न्यूटन होता है, भार का मात्रक न्यूटन होता है साथी, और जो आपका द्रव्यमान होता है इसका मात्रक होता है आपका केजी। ठीक है, तो ये पृथ्वी के ऊपर दोनों समान होते हैं, भार और द्रव्यमान, इसलिए न्यूटन और केजी भी आपका क्या होगा, बराबर होगा। कहां पर, पृथ्वी के ऊपर। तो 120 केजी भी लिख सकते हो इसको या न्यूटन लिख सकते हो, एक ही बात है। अब आगे बात करते हैं कि 120 न्यूटन भार को वो 2 मीटर ऊंचाई तक उठाता है। कितने मीटर ऊंचाई तक? 2 मीटर ऊंचाई तक, यानी एच का जो मान है वो आपको दे रखा है 2 मीटर। तो आपको कार्य का मान पूछा है, डब्ल्यू का मान पूछा है मेरे साथी, और आपको पता है कि डब्ल्यू के यानी कार्य के बहुत सारे सूत्र होते हैं, उसमें एक हमारा सूत्र होता है डब्ल्यू बराबर एम जी एच। अब वो तो आपको डिसाइड करना पड़ेगा भी कौन सा सूत्र, कौन सा फॉर्मूला हम काम लें, और फॉर्मूला साथी वही काम में लेना जिसमें सबसे ज्यादा मान हमें दे रखे हों। जैसे एम जी एच की बात करें तो यहाँ पर एम का मान दे रखा है, एच का मान दे रखा है, इसलिए हम यही सूत्र काम में लेंगे। अगर हम डब्ल्यू का ये सूत्र काम में ले लें, मान लो एफ एस कोस थीटा, तो साथी यहाँ पर एफ का मान तो 120 मान सकते हैं हम, लेकिन ना तो हमें एस दे रखा ना यहाँ पर कोस थीटा दे रखा है ना। इसी प्रकार से डब्ल्यू बराबर एक बटे दो एम we square की बात करते हैं तो यहाँ पर वेग नहीं दे रखा, इसलिए सबसे ज्यादा जो जरूरी जो सूत्र है हमारे लिए वो ये है इस क्वेश्चन के लिए, है ना। बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे भी हैं जिसमें ये सूत्र भी काम आते हैं जो मैंने आपको करवाए भी हैं और आगे भी मैं आपको करवाऊंगा। तो इस क्वेश्चन के लिए जो बेस्ट हमारा फॉर्मूला होगा वो यही होगा। अब W बराबर m का मान आपको 120 दे रखा है, G का मान आप, G का जो मान है ना गुरुत्वीय त्वरण का मान, इसको कहा जाता है गुरुत्वीय त्वरण, इसको हम गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं। और गुरुत्वीय त्वरण का जो मान होता है साथी वो होता है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, या फिर इसको हम क्या कर लेते हैं 10 मान लेते हैं, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। अब वो तो आपको डिसाइड करना है कि आपको कौन सा काम में लेना है। अब आपको ऑप्शन देखना है, अगर ऑप्शन के अंदर पॉइंट के अंदर मान दे रखा है तो हम ये काम में लेंगे, अगर पॉइंट में मान नहीं दे रखा है तो हम ये काम में ले लेंगे। तो अगर आप ऑप्शन को देखोगे ना तो कोई पॉइंट के अंदर मान नहीं है, इसलिए हम 10 काम में ले लेते हैं, और गुणा में कितना आ गया 200। अरे बताओ बात समझ में आई कि नहीं आई? बात समझ में आई कि नहीं आई? अच्छा, समान ये सूत्र काम में नहीं लगेगा मेरे साथियों, इस क्वेश्चन के अंदर ये सूत्र काम में नहीं आएगा। कारण मैं बताऊं आपको, इसमें ये सूत्र कब काम आता, ये सूत्र कब काम आता, ये सूत्र काम आता मेरे साथी जब आपको समान पर किया गया कार्य पूछता, समान पर किया गया कार्य पूछता, किया गया कार्य जब पूछता तब आपको ये सूत्र काम में लेना था। तो अब इसके अनुसार कितना आएगा, इसके अनुसार आएगा 2400 जूल। कितना आएगा? 2400 जूल। क्लियर है बात है? 2400 जूल आपका इसका उत्तर आता जब आपको सामान पर किया गया कार्य पूछता। लेकिन इस क्वेश्चन में आपको यानी बाहर जो न्यूटन दे रखा है वो एफ का मान दे रखा है, बाहर यानी एक प्रकार का बल होता है, तो वो आपको 120 न्यूटन दे रखा है, ठीक है। और इसमें दो मीटर, दो मीटर ऊंचाई वो एक प्रकार के आपका विस्थापन हो गया, कितना? 2 मीटर विस्थापन। तो एस का मान कितना दे रखा है यहां पर? 2 मीटर दे रखा है। अब आपको डब्ल्यू का मान पूछा है, किया गया कार्य पूछा है। अगर इसी क्वेश्चन, क्वेश्चन में एक नाम जोड़ देता कि उठाए गए सामान पर किया गया कार्य, उठाए गए सामान पर किया गया कार्य जब पूछता तो आपका उत्तर होता 2400 जूल। लेकिन इसमें किया गया कार्य पूछा है, सामान के ऊपर काम नहीं पूछा।
अरे क्वेश्चन की लैंग्वेज आपको पढ़नी पड़ेगी, इसमें आपको सिर्फ किया गया कार्य पूछा है, न कि सामान पर किया गया कार्य। अगर सामान पर किया गया कार्य पूछता तो हम ये सूत्र काम में लेते। अब आपको सिर्फ पूछा गया है कि उसके द्वारा किया गया कार्य बताओ। समझ में आई बात? ये कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए कि जब उसके द्वारा सामान पर किया गया कार्य पूछेगा तब आपका उत्तर हो जाएगा 2400 जूल। लेकिन अगर उसका ये पूछ ले कि उसके द्वारा किया गया कार्य, सामान वगैरह के हमें कोई बात नहीं दे रखी है, तो उसके द्वारा किया गया कार्य आपका सूत्र हो जाएगा F S cos theta, F S cos theta. अब सोच के देखो, उसने उस भार को उठाने के लिए ऊपर की ओर बल लगाया, बल भी ऊपर की ओर लगाया उसने, बल भी ऊपर की ओर लगाया और उसका विस्थापन भी ऊपर की ओर हुआ, यानी विस्थापन और बल की दिशा एक ही है, इसलिए कोस थीटा का मान कितना हो जाएगा, इस थीटा का मान एफ एस कोस थीटा का मान आपका हो जाएगा साथी जीरो डिग्री। क्यों? क्योंकि ऊपर की तरफ उसने भार को इस प्रकार से उठाया था और ऊपर की ओर उठाया तो उसका विस्थापन भी ऊपर की ओर हुआ, यानी विस्थापन और बल की दिशा एक है, इसलिए जीरो डिग्री का मान आपका बल और आपका विस्थापन के बीच में कौन कितना बनेगा, जीरो डिग्री। अब इसको आप हल करोगे तो F का मान आपको 120 दे रखा है गुणा S का मान आपको 2 मीटर दे रखा है और cos zero degree का मान एक होता है। इसको हल करोगे तो कितना आएगा, 240 जूल। कितना आएगा, 240 जूल। और साथ ही इसमें कितना आ रहा था, 2400 जूल। यानी सामान पर किया गया कार्य तो है वो 2400 जूल है, और उसके द्वारा जो किया गया कार्य, उस व्यक्ति के द्वारा किया गया कार्य क्या है, उस लड़के के द्वारा किया गया कार्य 240 जूल है। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? तो अब आपको क्वेश्चन देखना पड़ेगा भी उसके द्वारा किया गया कार्य पूछा है या फिर उस सामान के ऊपर किया गया कार्य पूछा है। सामान के ऊपर किया गया कार्य 2400 और उसके द्वारा, उस लड़के के द्वारा किया गया कार्य 240। बताओ कितना शानदार क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर आपका जो सी है ना वो इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। बताओ समझ में आया कि नहीं आया, क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन कि कार्य करने की क्षमता क्या कहलाती है। काम करने की क्षमता जो कहलाती है साथी, वो कहलाती है आपकी काम करने की जो क्षमता होती है वो आपकी ऊर्जा कहलाती है। कार्य करने की क्षमता जो होती है वो ऊर्जा कहलाती है, और कार्य करने की जो दर होती है उसको हम शक्ति कहते हैं। देखो कार्य करने की, कार्य करने की क्षमता, कार्य करने की जो क्षमता होती है इसको हम कहते हैं ऊर्जा। और जो कार्य करने की दर जो होती है, कार्य करने की दर, ये क्या कहलाती है, आपकी शक्ति कहलाती है। दर में और क्षमता में क्या है, जैसे मान लो कि एक बुक है, एक बुक है, उसको मैं पढ़ सकता हूं या नहीं पढ़ सकता, ये मेरी क्षमता है, मतलब वो मेरी ऊर्जा हो गई। और मैं एक बुक को दो दिन में पढ़ सकता हूं या तीन दिन में पढ़ सकता हूं, वो मेरी शक्ति हो गई।
दर का मतलब समय, जिसके अंदर समय को डिनोट किया जाता है उसको हम बोलते हैं शक्ति। और जिसमें समय काम नहीं आता, उस काम को मैं कर सकता हूं या नहीं कर सकता, वो मेरी क्षमता है, मतलब ऊर्जा है एक प्रकार की। और उस काम को मैं दस दिन में कर सकता हूं या नहीं कर सकता, इसमें समय का डिनोट मतलब डिनोट कर दिया हमने समय को। जब समय काम आ जाता है तो उसको कहा जाता है दर, कार्य करने की दर, वो कहलाती है आपकी शक्ति। तो शक्ति और ऊर्जा में फर्क समझ में आया कि नहीं आया बताओ? तो कार्य करने की जो क्षमता होती है उसको ऊर्जा कहा जाता है, और कार्य करने की जो दर होती है उसको हम क्या कहते हैं, शक्ति कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा आपका। बताओ समझ में आया कि नहीं आया, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? आप कहोगे सर बिल्कुल हो गया। तो फिर देर किस बात के, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की ओर। तीन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि यदि कार्य का मान धनात्मक है तो जिस निकाय पर कार्य हो रहा है उसकी ऊर्जा में क्या परिवर्तन होगा, यह क्वेश्चन आपसे पूछा है। मतलब कार्य का मान धनात्मक है, कार्य का मान क्या है, धनात्मक है, कार्य का मान है धनात्मक, कार्य आपका धनात्मक है, ठीक है। अब आपको पूछा है कि इस धनात्मक कार्य के आधार पर ऊर्जा के बारे में आप क्या कह सकते हैं, ऊर्जा में क्या होगा। ऑप्शन नंबर ए को देखो, ऑप्शन नंबर ए में देखा दे रखा है कि उसकी ऊर्जा का ह्रास होगा, मतलब उसकी ऊर्जा कम होगी, नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि कार्य धनात्मक है, मतलब प्लस में है, प्लस है तो मतलब बढ़ेगी, अगर माइनस होगा तो क्या हो जाएगी, घट जाएगी। भाई मेरी क्षमता प्लस हो गई तो मेरे अंदर ऊर्जा ज्यादा आ गई, और मेरी क्षमता कम हो गई, इसका कार्य करने की क्षमता कम हो गई मतलब ऋणात्मक हो गई, तो मेरी क्षमता कम हो गई, मतलब ऊर्जा कम हो गई। इसका मतलब कार्य धनात्मक है तो ऊर्जा में क्या होगी, वृद्धि होगी। ऊर्जा में क्या होगी साथी, वृद्धि होगी। अगर कार्य ऋणात्मक हो जाएगा, अगर ऋणात्मक होगा कार्य तो ऊर्जा का क्या होगा, ऊर्जा की कमी होगी। ऊर्जा की क्या होगी, कमी। अब आपको पूछा है कि जब कार्य धनात्मक होता है तो ऊर्जा के बारे में आप क्या कह सकते हैं, तो साथी ऊर्जा में हमेशा क्या होगी, वृद्धि होगी। ऑप्शन नंबर जो डी है ना, वही इस क्वेश्चन का क्या होगा, आपका करेक्ट आंसर होगा। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? आप कहोगे बिल्कुल आ गया। कार्य अगर धनात्मक है, प्लस में है, तो जो आपकी ऊर्जा होगी वो वृद्धि होगी उसमें, और अगर कार्य का मान ऋणात्मक है तो उसमें क्या होगी, कमी होगी। क्लियर है बात? ठीक है, हाँ आगे बढ़ते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, चार नंबर क्वेश्चन की ओर। चार नंबर क्वेश्चन है आपके सामने, अच्छे से पढ़ लीजिए। चार नंबर क्वेश्चन को पढ़िए अच्छे से कि निम्नलिखित में से किसमें कोई कार्य नहीं किया जाता। आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, इन चार ऑप्शन में से आपको यह देख के बताना है कि कौन सी स्थिति के अंदर कार्य का मान शून्य है, मतलब कार्य नहीं किया जा रहा, यह आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर एक को देखो कि कपिल अपने कंधे पर 10 किलोग्राम का भार लेकर खड़ा है। अब उसका कंधा कितनी ऊंचाई पर है, उस सामान पर किया गया कार्य हमें नहीं पूछा है, हमें तो यह पूछा है कि किस स्थिति में काम हो रहा है और किस स्थिति में काम नहीं हो रहा, यही बताना है आपको। तो देखो कपिल नाम का लड़का है, वो अपने कंधे के ऊपर, वो अपने कंधे के ऊपर यहां पर क्या लेके खड़ा है, एक भार लेके खड़ा है। कितने केजी का है साथ ही 10 केजी का भार है, वो अपने कंधे के ऊपर लेके इस प्रकार से खड़ा है।
तो उसके अंदर ना तो विस्थापन है, उसके अंदर वो खड़ा है एक जगह, एक जगह खड़ा है, इसका मतलब इसमें विस्थापन का मान क्या है, इसमें विस्थापन का मान शून्य है, विस्थापन इसमें शून्य है। तो एफ एस कोस थीटा के आधार पर अगर हम एस का मान शून्य रखेंगे तो साथी ये पूरा का पूरा मान क्या हो जाएगा आपका, शून्य हो जाएगा मेरे लाडले। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? यानी कहने का मतलब अगर विस्थापन का मान शून्य है तो किया गया कार्य भी क्या होगा, शून्य होगा। और जो कपिल नाम का जो लड़का है ना, वो 10 केजी का भार लेकर के खड़ा है ना, तो वो चल रहा है, मतलब बिल्कुल एक जगह स्थिर खड़ा है वो। इसका मतलब कपिल के द्वारा किया गया कार्य क्या होगा, शून्य होगा। और हमें यही पूछा है कि कौन सी स्थिति के अंदर कार्य शून्य होगा, तो आप ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का क्या कर दोगे, करेक्ट आंसर कर दोगे। अन्य ऑप्शन की बात करते हैं, अन्य ऑप्शन में देखो काम हो रहा है कि नहीं हो रहा। ऑप्शन नंबर बी की बात करते हैं कि सचिन 4 किलोमीटर चलता है। मान लो मैं इस साइड चलूंगा तो मेरा बल भी आगे की ओर है और मैं चल भी इधर रहा हूं, मतलब बल भी है मेरे शरीर में, मैंने बल भी लगाया है चलने के लिए और मैंने विस्थापन भी तय किया है, मतलब दूरी भी तय की है। इसका मतलब इसके अंदर एफ भी है और एस भी है, और एफ और एस दोनों का मान कुछ ना कुछ तो होगा। भी मैं चल रहा हूं आगे तो मैंने बल लगाया, उसका मान कुछ ना कुछ तो होगा ही, जीरो तो नहीं हो सकता। और मैं थोड़ा बहुत चल रहा हूं तो विस्थापन भी मैंने तय किया है, विस्थापन का मान भी शून्य नहीं हो सकता। तो इसका मतलब एफ का मान भी कुछ ना कुछ होगा और एस का मान भी कुछ ना कुछ होगा, इसका मतलब ये मान शून्य तो नहीं हो सकता। शून्य नहीं होगा तो फिर इससे ज्यादा कुछ भी हो सकता है। ये कहने का मतलब ऑप्शन नंबर बी में कुछ ना कुछ काम होगा, काम शून्य नहीं होगा, मतलब कुछ ना कुछ तो होना ही है। शून्य सिर्फ ऑप्शन नंबर ए में ही होगा। जब कपिल अपने कंधे के ऊपर 10 किलोमीटर 10 किलो का भार लेकर के खड़ा है तो उसके द्वारा किया गया कार्य शून्य है। अगर दूसरे ऑप्शन की बात करते हैं उसमें दे रखा है कि एक कुली किसी बस से किसी कार तक वजन ले जाता है। अब वजन के बारे में यह नहीं बता रखा कि वजन वो अपने सर के ऊपर लेके जाता है या अपने कंधे के ऊपर लेके जाता है, वो सिर्फ क्वेश्चन में इतना बता रखा है कि जो कुली है वो वजन को लेके जाता है एक बस से कार की तरफ। अब वो वजन को मतलब खिसका के भी ले जा सकता है, है ना, मान लो नीचे उसके टायर लगे हैं तो इस प्रकार से खिसका के भी ले जा सकता है। तो इसमें स्पष्ट नहीं कर रखा कि वो सामान कैसे लेके जाता है। अगर वो अपने सर के ऊपर रख के लेके जाता तब तो उसके द्वारा किया गया कार्य शून्य होता। मतलब कोई सामान है और वो सामान कुली अपने सर के ऊपर रख के इस प्रकार से एक बस से एक कार की तरफ सामान लेके जाता तो उसके द्वारा किया गया कार्य शून्य क्यों होता? क्योंकि उसने जो वजन रख रखा है ना बाहर, वो बल नीचे की ओर लगा रहा है और उसका विस्थापन आगे की तरफ है, तो इन दोनों के बीच में जो कोण बनेगा वो कितनी डिग्री का बनेगा, 90 डिग्री का। और जब कोण 90 डिग्री का बनेगा यानी थीटा का मान आपका 90 डिग्री हो गया मेरे साथी, तो कोस 90 डिग्री का मान कितना होता है, कोस 90 डिग्री का मान आपका शून्य होता है, इसलिए किया गया कार्य शून्य होता है। लेकिन इसमें यह नहीं बता रखा है कि वो अपने कंधे पर रखता है या अपने सर पर रखता है, इसने तो यह कह दिया कि बस वो एक सामान को एक बस से कार की तरफ पहुंचा रहा है, इसका मतलब वो खिसका के भी पहुंचा सकता है, इसलिए हम किया गया कार्य शून्य नहीं मान सकते।
बताओ बात समझ में आई कि नहीं आई? अगर इसी प्रकार से बात करते हो ऑप्शन नंबर डी की, इसमें दे रखा है कि अरुण मैदान पर क्रिकेट खेलता है। जब वो क्रिकेट खेलता है तो वो दौड़ता भी तो होगा। अब वो दौड़ेगा तो वो बल भी लगाएगा और दौड़ेगा तो विस्थापन भी कवर होगा। तो इसका मतलब इसमें बल भी है, इसमें विस्थापन भी है, तो इसका मान भी शून्य नहीं हो सकता। तो ऑप्शन नंबर ए एक ऐसा है आपका जिसके अंदर किया गया कार्य शून्य है। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? क्लियर है बात? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पांच नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि बल द्वारा किया गया कार्य धनात्मक होता है जब, यानी किसी बल के द्वारा किया गया कार्य धनात्मक कब होगा? धनात्मक यानी प्लस का मान कब आएगा? देखो सोच के देखो कि मान लो ये बल है वो इस साइड है और ये आपका एस है मतलब विस्थापन, वो भी इस साइड है, दोनों की दिशा एक ही है। अगर दोनों की दिशा एक है तो इनके बीच में जो थीटा का मान आएगा, इसके बीच में जो कोण बनेगा थीटा का मान, वो कितना होगा? जीरो डिग्री। और कोस जीरो डिग्री का मान जो होता है वो एक होता है, तो डब्ल्यू का मान कितना आ जाएगा? एफ एस कोस जीरो डिग्री का मान कितना आ गया? एक आ गया, गुणा एक। अब इनका कोई ना कोई तो मान होगा, बल का मान मान लो पांच न्यूटन है और इसका मान तीन किलोमीटर है, तो इसको एक से गुणा करेंगे तो कितना आएगा? पंद्रह आएगा, यानी ये प्लस का आएगा हमेशा। अगर कोस जीरो डिग्री का मान प्लस है ना तो ये पूरा मान भी प्लस का आएगा, अगर ये माइनस होता तो ये भी माइनस आता। तो आपको यही पूछा है कि किया गया कार्य धनात्मक कब होगा? किया गया कार्य धनात्मक कब होता है मेरे साथी? जब बल व विस्थापन की दिशा समान हो, विस्थापन की दिशा समान हो। अगर बल और विस्थापन की दिशा समान होती है तो किया गया कार्य कैसा होता है साथी? धनात्मक होता है। कैसा होता है? धनात्मक। इसी प्रकार से आपको एक बात और याद रखनी है, अगर बल और विस्थापन की दिशा, बल व विस्थापन की दिशा दिशा अगर विपरीत है, एक दूसरे के विपरीत है, तो इस स्थिति में किया गया कार्य आपका होता है ऋणात्मक। अब आप कहोगे ऋणात्मक कैसे होता है? अगर बल और विस्थापन की दिशा विपरीत है, मान लो बल इस साइड है और विस्थापन इस साइड है, तो इन दोनों के बीच में जो कोण बनेगा ना, इनके बीच में कोण बनेगा, बल और विस्थापन के बीच में जो कोण बनेगा उसका मान होगा 180 डिग्री, और कोस 180 डिग्री का जो मान होता है वो होता है माइनस का एक। अब ये माइनस का एक आ गया, अब इस माइनस एक को हम गुणा करेंगे तो माइनस ही तो आएगा। क्लियर हुई ना बात? तो जब बल और विस्थापन की दिशा विपरीत होती है तो किया गया कार्य ऋणात्मक होता है, और जब बल और विस्थापन की दिशा समान होती है या वो एक दूसरे के समांतर होते हैं तो किया गया कार्य धनात्मक होता है। अब आपको यह देखना है ऑप्शन में क्या क्या दे रखा है। ऑप्शन एक ए में दे रखा है कि विस्थापन बल की दिशा में होता है, यही आपका बिल्कुल सही है। विस्थापन जब बल की दिशा में होगा ना तभी किया गया कार्य धनात्मक होगा। तो इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर ए है वो आपका करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। बताओ समझ में आया कि नहीं आया?
क्लियर है ना? ऑप्शन नंबर बी की बात करते हैं। बी को देखो कि विस्थापन बल के लंबवत होता है, यानी ये आपका बल है मान लो ऊपर की साइड और विस्थापन आपका इस साइड है। लंबवत का मतलब इन दोनों के बीच में 90 डिग्री का कोण हो। अगर 90 डिग्री का कोण हो जाता है साथी तो कोस 90 डिग्री का मान तो शून्य होता है। जब लंबवत होता है तो किया गया कार्य क्या होता है आपका? शून्य होता है। किया गया कार्य क्या होता है? शून्य। जब बल और विस्थापन दोनों एक दूसरे के लंबवत होते हैं तो किया गया कार्य शून्य होता है, क्योंकि उनके बीच में 90 डिग्री का कोण बनता है और कोस 90 डिग्री का मान आपका शून्य होता है। और इस शून्य का गुणा इसके साथ करेंगे एफ एस के साथ है तो उसको पूरे को शून्य बना देगा। क्लियर है बात? और विपरीत होगा तो क्या हो जाएगी? माइनस आपका ऋणात्मक कार्य हो जाएगा। बताओ कोई तकलीफ है तो मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। छह नंबर क्वेश्चन है कि कार्य शून्य होने की स्थिति में विस्थापन और लगाए गए बल के बीच में कोण कितना होता है। अभी अभी मैंने बताया कि जब कार्य शून्य होगा ना तो इन बल के और विस्थापन के बीच में जो कोण होगा वो कितने डिग्री का होगा, तो आप कहोगे 90 डिग्री का। कितने डिग्री का? 90 डिग्री का। आपका जो ऑप्शन नंबर जो सी है ना वो इस क्वेश्चन का क्या होगा? करेक्ट होगा। यानी जब कार्य शून्य होता है तो उस स्थिति में बल और विस्थापन के बीच में जो कोण होता है उस कोण का मान होता है 90 डिग्री। और 180 डिग्री होता है तो जो काम होता है वो माइनस का होता है, और जब वो जीरो डिग्री होता है तो काम होता है वो प्लस का होता है, और जब 90 डिग्री होता है बल और विस्थापन के बीच में कोण तो किया गया कार्य शून्य होता है। बताओ बात समझ में आई कि नहीं आई? क्लियर है? ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं सात नंबर क्वेश्चन की ओर। सात नंबर क्वेश्चन है कि यदि किया गया कार्य शून्य है तो बल और विस्थापन के बीच में कोण कितना होगा? वही क्वेश्चन 90 डिग्री का कोण होगा। ऑप्शन नंबर आपका जो बी है वो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है कि एक कुली 100 मीटर की दूरी तक 500 न्यूटन का भार उठाता है। इसमें उठाने की बात की है, उठाने की बात, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान दे, ध्यान से देखो इस क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन में दिया है कि एक कुल्ली है वो 100 मीटर की दूरी तक, 100 मीटर की दूरी तक 500 न्यूटन का भार उठाता है। ये मान लो कुल्ली है और ये 500 न्यूटन का क्या करता है, 500 न्यूटन का भार उठाता है, तो उसके द्वारा किया गया कार्य कितना होगा। मैंने आपको बताया था कि सोच के देखो, ये भार इसने ऊपर रख रखा है, इस भार ने जो बल लगा रखा है ना वो नीचे की ओर लगा रखा है इस साइड में। इस भार ने बल जो लगाया इसके ऊपर वो नीचे की साइड लगाया है और इसमें जो विस्थापन है वो इस साइड है। तो बल और विस्थापन के बीच में, बल और विस्थापन के बीच में जो किए, जो कोण होगा वो कितने डिग्री का होगा, 90 डिग्री का। यानी कोस 90 डिग्री का मान जो होता है वो होता है आपका शून्य। तो देखो W बराबर एफ एस कोस थीटा, ये हम सूत्र काम मिलेंगे तो इसके आधार पर W का मान देखो कितना आएगा। F का मान हमें दे रखा है 500 न्यूटन, गुणा एस का मान हमें दे दिया 100 मीटर, गुणा कोस थीटा की जगह हम कितना काम मिलेंगे 90 डिग्री, और कोस 90 डिग्री का मान होता है जीरो। अब इस जीरो का गुणा इसके साथ करेंगे तो डब्ल्यू का मान क्या आ जाएगा आपका, शून्य आ जाएगा। कितना आ जाएगा, शून्य। तो इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर आपका सी है ना, सी, वो बिल्कुल करेक्ट होगा। यानी जब कोई कुली अपने सर के ऊपर 500 न्यूटन का भार लेकर के 100 मीटर की दूरी तय करता है तो विज्ञान की भाषा में उसके द्वारा कोई कार्य नहीं किया गया, यानी उसके द्वारा किया गया कार्य क्या है, बिल्कुल शून्य है। क्लियर है बात, कॉन्सेप्ट समझ में आया? तो इस क्लास में हमने आठ क्वेश्चन कर लिए हमारे फिजिक्स के कार्य के। अगली क्लास में भी हम कार्य के बारे में ही पढ़ेंगे, जिससे कि आपका सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा कार्य का। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट नौ नंबर क्वेश्चन के। नौ नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि दिया गया प्रतीक, दिया गया प्रतीक किस तत्व का प्रतिनिधित्व करता है। दिया गया जो प्रतीक है वो किस तत्व का प्रतिनिधित्व करता है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा है। और साथ ही आपको ये दे रखा है इस प्रकार से, ये जो है ना, ये ये आपका हाइड्रोजन का, ये आपका हाइड्रोजन का प्रतीक है। यानी अब जो हम वर्तमान में जो पढ़ते हैं ना आधुनिक प्रतीक, वो तो हाइड्रोजन का हम क्या पढ़ते हैं, एच पढ़ते हैं। लेकिन इन प्रतीकों को बनाने से पहले जो प्रतीक निर्धारित किए गए थे ना, वो ये चित्रात्मक प्रतीक थे। तो ये तो आपको क्वेश्चन दे दिया भी, ये हाइड्रोजन का ये आपको समझ में भी आ गया। लेकिन इसके अलावा बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जिनके मतलब इसे ऐसे बहुत सारे तत्व हैं जिनके प्रतीक चित्रात्मक रूप में हैं, तो वो सारे के सारे हमें पता होने चाहिए। और वो तो हमें पता होने ही चाहिए जो एनसीईआरटी में दे रखे हैं। और जो नाइन्थ क्लास की जो एनसीईआरटी है ना, उसमें दस बारह के चित्र हमें दे रखे हैं प्रतीक के, वो आपको याद रखने हैं। तो ये तो आपको हाइड्रोजन का याद रखना है। हाइड्रोजन का एक सर्कल होता है, उसके बीच में एक क्या होता है आपका बिल्कुल ब्लैक रंग का एक मतलब बिंदु सा होता है। अगर हम बात करते हैं इसके अलावा साथ ही फास्फोरस की, फास्फोरस की बात करते हैं तो जो आपका फास्फोरस होता है उसका प्रतीक होता है एक सर्कल के अंदर आपका जो मर्सिडीज का, मर्सिडीज जो गाड़ी आती है उसका जो लोगो होता है ना, वही इसके अंदर आएगा इस प्रकार से। ये आपका किसका प्रतीक है, फास्फोरस का। समझ में आई कि नहीं बात है? ये फास्फोरस का हो गया। हाइड्रोजन का सर्कल के अंदर एक बिंदु ब्लैक रंग का, और फास्फोरस का एक सर्कल के अंदर इस प्रकार से तीन जो लाइनें हैं वो आपका हो जाएगा फास्फोरस का। अगर हम ऑक्सीजन की बात करें, ऑक्सीजन की, तो जो ऑक्सीजन है उसका हो जाएगा एक बिल्कुल केवल सर्कल। ये जो सर्कल है ना अकेला, ये आपका ऑक्सीजन का प्रतीक है। अगर हम बात करते हैं साथी, इसके अलावा बात करते हैं कार्बन की। कार्बन की बात करें तो जो कार्बन होता है इसका प्रतीक होता है बिल्कुल सर्कल, लेकिन ये जो सर्कल होता है ना, ये थोड़ा सा ब्लैक रंग का सा होता है। इसके अंदर से क्या होता है, इस प्रकार से थोड़ा सा ब्लैक होता है, मतलब भूरा भूरा इस प्रकार से ब्लैक सा होता है। ये आपका कार्बन है।
ये जो है ना, ये बिल्कुल सफेद अंदर से बिल्कुल खाली, ये आपका ऑक्सीजन का, और अंदर से इसको हमने पेंट कर दिया ब्लैक रंग से, ये आपका कार्बन का हो गया। क्लियर है बात है। इसी प्रकार से हम बात करते हैं साथी सल्फर का। अगर हम सल्फर की बात करें तो जो सल्फर का होता है वो एक सर्कल होता है, उसके अंदर पूरा प्लस का जो चिन्ह होता है ना, प्लस का चिन्ह, ये किसका प्रतीक है? ये सल्फर का प्रतीक है। ये किसका प्रतीक है? सल्फर का। ये सल्फर का प्रतीक है। अगर हम बात करते हैं इसके अलावा मरकरी की, अगर हम मरकरी की बात करते हैं तो जो मरकरी है उसमें एक सर्कल के अंदर, एक सर्कल के अंदर इस प्रकार से चारों तरफ आठ बिंदु होते हैं, तीन, चार, पांच, छह, सात और आठ। ये जो आठ बिंदु हैं इसके परिधि के ऊपर ये जो बिंदु हैं, इन बिंदुओं के आधार पर हम किसका डिनोट, डिनोमिनेशन करेंगे? मरकरी का। ये मरकरी का प्रतीक है। इसी प्रकार से हम बात करते हैं गोल्ड की। गोल्ड मतलब सोना की। तो जो सोना का होता है उसमें इस प्रकार से एक सर्कल होता है और उसमें चारों दिशाओं में ये चार लाइनें होती हैं इस प्रकार से, और इसके बीच में एक ये, एक ये, एक ये और एक ये। ये जो है ना आपका, ये आपका गोल्ड का प्रतीक है। गोल्ड मतलब सोना का प्रतीक है। क्लियर है। इसी प्रकार से हम बात करते हैं प्लेटिनम की। प्लेटिनम की बात करते हैं तो जो प्लेटिनम का है इस सर्कल के अंदर, इस सर्कल के अंदर साथी आपका जो पी होगा, पी, इस सर्कल के अंदर जो पी होगा वो किसका होगा? प्लेटिनम का होगा। क्लियर है बात है। इसी प्रकार से हम बात करते हैं, इसके बाद हम बात करते हैं साथी आपका जिंक का। अगर हम जिंक की बात करें तो इस प्रकार से जो सर्कल है, इस सर्कल के अंदर, इस सर्कल के अंदर अगर हमने जेड लिख दिया, इस सर्कल के अंदर हमने क्या रख दिया? जेड रख दिया, तो वो आपका किसका हो जाएगा? वो हो जाएगा आपका जिंक का। किसका? जिंक का। अगर हम बात करते हैं सिल्वर की, अगर हम बात करें सिल्वर की, सिल्वर यानी चांदी की, तो इस सर्कल के अंदर आपका जो एस है ना, इसके आधार पर हम सिल्वर का डिनोट मतलब डिनोट करते हैं। इसके अलावा और बता देता हूं मैं आपको, एक है आपका कॉपर, कॉपर यानी तांबा। तांबा का क्या होता है? इसके बीच में होता है इस प्रकार से सी, सर्कल के अंदर क्या होता है? सी, वो आपका कॉपर का है। वो किसका है? कॉपर का। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? इसी प्रकार से हम एक आपको याद रखना आयरन, आयरन जो होता है वो इस सर्कल के अंदर आपको मिलेगा आई, ये होता है आपका आयरन का। ये किसका होता है? आयरन का होता है। एक और रह गया आपका लेड। हाँ, लेड की अगर बात करते हैं वो मैं आपको ऊपर बताता हूं। यहां पर लेड, लेड का यानी जो होता है वो सर्कल के अंदर होता है आपका एल। इस सर्कल के अंदर क्या होता है? एल, ये आपका लेड का है। तो ये सारे के सारे आपको पता होने चाहिए, इनका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए। अब कोई भी क्वेश्चन अगर आपसे पूछेगा तो आप आराम से क्वेश्चन का जवाब दे सकते हो। क्वेश्चन हमारा हाइड्रोजन का था, लेकिन मैंने सारे बता दिए जो एनसीईआरटी के अंदर दे रखे वो बता दिए। ठीक है, स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा। तो वो जो नौ नंबर क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इस क्वेश्चन का नौ नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। दस नंबर क्वेश्चन है आपके सामने। दस नंबर क्वेश्चन को पढ़िए पहले अच्छे से।
दस नंबर क्वेश्चन है कि रासायनिक प्रतीक का पहला अक्षर हमेशा लिखा जाता है। कोई भी रासायनिक प्रतीक होता है, कोई भी रासायनिक तत्व होता है, उसका जो प्रतीक लिखते हैं ना, उसका जो पहला अक्षर होता है, पहला अक्षर पहला अक्षर हमेशा बड़े रूप में लिखते हैं, बड़े बड़े का मतलब कैपिटल लेटर के अंदर लिखते हैं। जैसे मान लो आयरन है, अगर आयरन है, जैसे कॉपर है, जैसे कैल्शियम है, तो इनका अगर हम प्रतीक लिखेंगे तो जो इसका पहला जो अक्षर होगा ना वो हम कैपिटल लेटर का लिखेंगे और दूसरा हम क्या लिखेंगे, स्मॉल लेटर का। जो दूसरा होता है वो स्मॉल लेटर यानी छोटे में लिखा जाता है और जो पहला अक्षर होता है वो हमेशा बड़ा लिखा जाता है। इसी प्रकार से कॉपर की बात करें तो सी यू, अगर हम कैल्शियम की बात करें तो सी ए। तो ये बात आपको याद रखनी है, पहला अक्षर हमेशा बड़ी एबीसीडी यानी कहने का मतलब कैपिटल लेटर में लिखा जाता है। ऑप्शन नंबर आपका जो ऑप्शन नंबर जो आपका बी होगा वो इस क्वेश्चन का क्या होगा, करेक्ट होगा, बड़े अक्षर, पहला अक्षर हमेशा बड़ा होता है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा तत्व एक उपधातु है? उपधातु इसमें से कौन सी है, ये आपसे पूछा है। तो आपको उपधातु के बारे में पता होना चाहिए साथी, उपधातु कौन कौन सी है। अगर हम उपधातु की बात करें तो उपधातु को हम अर्धचालक के नाम से भी जानते हैं या फिर अर्धधातु के नाम से भी जानते हैं। इसका दूसरा नाम है अर्धधातु। उपधातु को ही हम क्या कहते हैं, अर्धधातु कहते हैं। इनकी जो संख्या है, इनकी जो संख्या है वो प्रकृति के अंदर कितनी है, तो आप कहोगे सात। उपधातुओं की संख्या सात है। अब ये जो सात हैं ये कौन कौन सी हैं? अगर पहले की बात करें तो उसमें आता है आपका बोरोन, एक है आपकी बोरोन जिसका हम प्रतीक लिखते हैं बी, एक है आपकी सिलिकॉन, सिलिकॉन अगर हम सिलिकॉन की बात करते हैं तो इसको लिखते हैं हम एस आई के द्वारा, ये सिलिकॉन का प्रतीक है, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं जर्मेनियम, जर्मेनियम, जर्मेनियम को हम लिखते हैं जे जी ई के द्वारा। किसके द्वारा? जी ई के द्वारा। एक होता है आपका जी ए, इसको कहा जाता है गैलियम, इसको कहा जाता है गैलियम, और ये एक प्रकार की धातु है, गैलियम धातु है। और जर्मेनियम का प्रतीक है जी ई और जी ए प्रतीक आपका गैलियम का, जो एक प्रकार की धातु है जो आपको याद रखना था, ठीक है। अच्छा, तीसरी आपकी उपधातु होगी जर्मेनियम। चौथी का नाम है आर्सेनिक, आर्सेनिक, और आर्सेनिक का जो प्रतीक होता है वो होता है ए एस। इसके अलावा हम बात करते हैं पांच नंबर, पांच नंबर जो है वो है, है आपकी एंटीमनी, और एंटीमनी का जो प्रतीक होता है वो होता है एस बी। छह नंबर जो है वो है आपकी टेलूरियम, टेलूरियम, और जो टेलूरियम है इसको लिखा जाता है टी एल के द्वारा, ये भी आपकी एक प्रकार की उपधातु है। इसके अलावा सात नंबर जो है वो है पोलोनियम, पोलोनियम, पोलोनियम। और ये जो पोलोनियम है इसका प्रतीक होता है पीओ। और साथियों पोलोनियम जो है ना वो एक प्रकार का रेडियो एक्टिव तत्व भी है, ये एक रेडियो एक्टिव तत्व है, रेडियो एक्टिव तत्व है। और इसकी जो खोज है वो मैडम क्यूरी नाम की एक महिला थी, मैडम क्यूरी नाम की, इसने इसकी खोज की थी, मैडम क्यूरी, ठीक है। और रेडियो एक्टिवता का जो प्रतीक, वो जो मात्रक होता है वो क्यूरी ही होता है। तो ये आपकी सात उपधातुएं हैं। अब इनमें से कोई भी क्वेश्चन अगर आता है उपधातु में से तो आप आराम से कर सकते हो। अब क्वेश्चन को देखो क्या है कि इनमें से कौन सा एक तत्व उपधातु है, यानी इसमें से तीन तो अलग हैं और इस चार ऑप्शन में से एक आपको उपधातु दे रखी है, उसी की पहचान करनी है। अगर हम एस एन की बात करते हैं, एस एन मतलब टिन, टिन तो एक धातु होती है। हम जी ई की बात करते हैं, जी ई मतलब जर्मेनियम, तो आपका ऑप्शन नंबर जो बी है ना वही क्वेश्चन हो जाए, क्वेश्चन का सही आंसर होगा, क्योंकि आपको उपधातु पूछी थी और उपधातु आपके ऑप्शन नंबर बी है। अगर सी की बात करते हैं कार्बन की, तो कार्बन एक प्रकार की अधातु होती है। और पीबी की बात करते हैं, लेड की बात करते हैं, पारा की बात करते हैं, तो ये एक प्रकार की आपकी धातु है। तो ऑप्शन नंबर ए है वो एक धातु, ऑप्शन नंबर सी है वो अधातु, और ऑप्शन नंबर डी है वो एक प्रकार की धातु, और ऑप्शन नंबर जो बी है ना बी, वही आपकी एक प्रकार की क्या हो जाएगी साथी, उपधातु हो जाएगी। यही आपको क्वेश्चन पूछा गया था। बताओ समझ में आया कि नहीं आया, क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं फिर। बारह नंबर क्वेश्चन कि निम्न लिखित तत्वों में से अर्ध धातुओं के सही युग्म का पहचान कीजिए। अर्ध धातु किसको कहा जाता है? उपधातु को कहा जाता है। अब आपको ऑप्शन दे रखे हैं, इन ऑप्शनों में से आपको एक ऐसा जोड़ा देखना है जिसके अंदर दोनों ही आपको उपधातु दे रखी हों। अगर हम ऑप्शन नंबर ए की बात करते हैं, सल्फर और फास्फोरस की बात करते हैं, तो इसमें से एक अधातु है और साथ ही एक इसमें से धातु है। सल्फर तो अधातु है, फास्फोरस आपकी धातु है। हाइड्रोजन और हीलियम की बात करते हैं तो ये दोनों ही आपकी अधातुएं हैं। अगर हम बात करते हैं कार्बन और नाइट्रोजन की, तो कार्बन भी अधातु है और नाइट्रोजन भी अधातु है। अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर डी की, सिलिकॉन और जर्मेनियम, देखो सिलिकॉन और सिलिकॉन और जर्मेनियम दोनों की दोनों आपकी उपधातु या फिर अर्धधातु हैं। इसका मतलब आपको यही पूछा था कि कौन सा युग्म अर्धधातुओं को मान्यता प्रदान करता है, तो कौन सा करता है? ऑप्शन नंबर डी करता है। ऑप्शन नंबर डी आपका जो है ना वही करेक्ट आंसर होगा। बताओ समझ में आया कि नहीं आया, क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन की ओर। तेरह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व उपधातु है? इसमें से उपधातु की पहचान करनी है, कौन सा उपधातु है? तो देखो बिस्मिथ धातु है, एंटीमनी, एंटीमनी ये लिखा रखा मैंने, एंटीमनी एक प्रकार की क्या है आपकी उपधातु है। और आपको यही पूछा है कि निम्न में से कौन सी उपधातु है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। क्लियर? चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन है कि कौन सा तत्व है न तो धातु है और न ही अधातु, यानी कोई ऐसा तत्व है जो न तो धातु है और न अधातु, तो वो कौन सा होगा? वो उपधातु होगा। यानी या तो धातु होगा, मतलब हमारे जो तत्व होते हैं, हमारे तत्व जो हैं उनकी संख्या 118 है, 118 में से धातु भी है, या तो तत्व धातु होगा, या तत्व होगा अधातु, या फिर तत्व होगा उपधातु। अब इस क्वेश्चन में यह दे रखा है कि कोई तत्व है न तो धातु है और न अधातु, तो वो क्या बचेगा फिर? फिर आपको पीछे बचेगा, आपका पीछे बचेगा उपधातु। मतलब इनमें से उपधातु कौन सी है? तो जर्मेनियम उपधातु है। तो जो पी है, पी को कहा जाता है फास्फोरस, फास्फोरस एक धातु है। जर्मेनियम जीई, जर्मेनियम ये उपधातु हो गई। तो ऑप्शन नंबर आपका जो बी है ना, वो इस क्वेश्चन का करेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर बी। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? क्लियर है? तो ये आपका था चौदह नंबर क्वेश्चन, उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा। तो इनका स्क्रीनशॉट आपने लिया होगा साथी, क्योंकि ये एक बड़ी काम की चीज मैंने आपको बताई है, इसको पढ़ लेते हो तो उपधातु का कोई भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन की। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा ऊतक ऊतक की मरम्मत में मदद करता है? ऐसा कौन सा ऊतक है जो ऊतक की मरम्मत में मदद करता है? और मैंने आपको बताया था मेरे साथी कि जो आपका ऊतक होता है, सबसे पहले की बात करते हैं उपास्थि की। जो उपास्थि जो है ना, उपास्थि, उपास्थि एक अस्थि, एक आपकी हड्डी, अस्थि हड्डी एक ही बात है, और एक आपका रक्त, ये तीनों जो है ना, ये एक प्रकार के क्या है आपके संयोजी ऊतक है। ये तीनों क्या है आपके संयोजी ऊतक के उदाहरण है, संयोजी ऊतक। क्लियर है? और संयोजी ऊतक क्या करता है? ये अंगों को आपस में जोड़ने का काम करता है, अंगों को जोड़ने का कार्य करता है, जोड़ने का कार्य। और संयोजी ऊतक के अन्य उदाहरण की अगर बात करते हैं तो एक आता है आपका कंडरा और एक आता है आपका स्नायु। ये भी संयोजी ऊतक के उदाहरण हैं। और जो कंडरा होता है वो पेशियों को, यानी मांसपेशियों को, पेशी को किससे जोड़ने का काम करता है? तो ये हड्डी से जोड़ने का काम करता है, अस्थि से जोड़ने का काम करता है, हड्डी या फिर अस्थि। तो पेशी को अस्थि से जोड़ने का काम आपका कंडरा करता है, और जो स्नायु होता है वो हड्डी को यानी अस्थि को अस्थि से जोड़ने का कार्य करता है, अस्थि को अस्थि से जोड़ने का कार्य करता है आपका स्नायु। क्लियर है? तो आपका जो उपास्थि है वो एक प्रकार का संयोजी ऊतक है और ये अंगों को जोड़ने का कार्य करता है। और उपास्थि जो होती है ये कहां पाई जाती है? हमारे कान के अंदर पाई जाती है। यानी जो कान है ना कान, इसके अंदर हमारी उपास्थि होती है, इसके अंदर हड्डी नहीं होती, उपास्थि बिल्कुल लचीली होती है। क्लियर है बात है? तो उपास्थि आपका क्या है? संयोजी ऊतक है, कंडरा भी संयोजी ऊतक है और स्नायु भी संयोजी ऊतक है। अब हम बात करते हैं एरियोलर की। एरियोलर, जो एरियोलर जो है ना, इसको कहा जाता है साथी अवकाशी ऊतक, इसका दूसरा नाम है अवकाशी ऊतक। और ये जो है ना, ये क्या काम करता है? ये जो हमारे ऊतक होते हैं, ऊतक, सारे ऊतक, उन ऊतकों की मरम्मत करने का कार्य करता है, ऊतकों की मरम्मत करने का कार्य करता है। ये ऊतकों को सहारा देने का कार्य करता है, ये सहारा देने का कार्य करता है।
एरियोलर ऊतक, जिसको हम अवकाशी ऊतक भी कहते हैं। और कोई भी रिक्त स्थान होता है ऊतकों के अंदर, उस अवकाश या फिर रिक्त स्थान को भरने का काम भी कौन करता है? यही एरियोलर ऊतक करता है। तो आपको यही पूछा था कि निम्न में से ऐसा कौन सा ऊतक है जो ऊतक की मरम्मत करता है, तो उसका ऑप्शन आपका उत्तर हो जाएगा एरियोलर। ऑप्शन नंबर जो सी है वो इस क्वेश्चन का करेक्ट होगा। कंडरा और स्नायु के बारे में मैंने बता ही दिया, उपास्थि एक प्रकार का संयोजी ऊतक है वो मैंने आपको बता दिया। बताओ समझ में आया कि नहीं? आगे बढ़े, नेक्स्ट सोलह नंबर क्वेश्चन है कि हमारे शरीर में वसा संचायक ऊतक कौन सा है, यानी जो वसा को संचित करता है उस ऊतक का नाम क्या है। जो वसा को संचित करता है उस ऊतक को कहा जाता है साथी वसा ऊतक। जो वसा को संचित करेगा उसको हम क्या कहेंगे? वसा ऊतक कहेंगे। देखो जो वसा को संचित रखेगा, जो वसा को संचित रखेगा, संचित रखेगा उसको हम कहते हैं वसा ऊतक, वसा ऊतक। और साथ ही जो वसा ऊतक होता है इसी का दूसरा नाम होता है एडिपोज ऊतक। क्या कहा जाता है इसको? एडिपोज ऊतक के नाम से भी जाना जाता है, इसको एडिपोज ऊतक कहते हैं। क्लियर है बात है? अगर हम बात करते हैं इपी, ऑप्शन नंबर ए की, इपिथेलियल। अगर हम इपिथेलियल की बात करते हैं, जो इपिथेलियल ऊतक है साथी, ये हमारे जो त्वचा होती है, त्वचा, त्वचा पर पाया जाता है। त्वचा का निर्माण करने का जो काम है वो किसका है? त्वचा का जो निर्माण है वही वो कौन करता है? आपका इपिथेलियल ऊतक करता है। और त्वचा जो होती है ना, इसकी जो बाहरी जो परत होती है, बाहरी परत, इसको कहा जाता है एपिडर्मिस। क्या कहा जाता है? एपिडर्मिस। इसको हम एपिडर्मिस के नाम से जानते हैं। त्वचा की जो बाहरी परत है, जो हमें बाहर दिखाई दे रही है ना, इसको कहा जाता है एपिडर्मिस। क्लियर है? और इसका निर्माण किसके द्वारा हुआ है? इसका निर्माण इसी एपिथेलियल ऊतक के द्वारा हुआ है। क्लियर है बात? ठीक है। अगर हम बात करते हैं हमारी जो मुंह की परत होती है, मुंह की परत, मुंह की जो परत होती है उसका निर्माण भी कौन करता है? ये एपिथेलियल करता है। इसके अलावा जो अंग होते हैं, अंग की जो आंतरिक, आंतरिक व बाहरी भित्ति, आंतरिक व जो बाहर की जो भित्ति होती है, उस भित्ति का निर्माण करने का जो काम है वो भी किसका होता है? एपिथेलियल ऊतक का होता है। क्लियर है बात है? इसके अलावा बात करते हैं हम एरियोलर ऊतक की। अभी अभी मैंने बताया था एरियोलर ऊतक के बारे में। जो एरियोलर जो ऊतक होता है वो अभी अभी मैंने बताया था, इसका दूसरा नाम है अवकाशी ऊतक, अवकाशी ऊतक। और ये क्या काम करता है? ये अवकाशी जो ऊतक होता है साथी, ये जो एरियोलर जो ऊतक होता है, अवकाशी जो ऊतक होता है, वो ऊतक की मरम्मत करता है, ऊतक की मरम्मत करने का कार्य करता है, ऊतक की मरम्मत करने का जो कार्य है वो इस एरियोलर ऊतक का होता है। और जो एडिपोज ऊतक है वो एक प्रकार का वसा ऊतक है, जो वसा को क्या करता है? संचित करता है। और ये जो एडिपोज ऊतक जो होता है ना, ये हमारी त्वचा के नीचे पाया जाता है, त्वचा के नीचे, त्वचा के नीचे, त्वचा के नीचे कहने का मतलब अंग और त्वचा के बीच में, अंग व त्वचा के बीच, त्वचा के बीच में आपका मिलेगा वसा ऊतक। क्या मिलेगा? वसा ऊतक। और वसा ऊतक का ही दूसरा नाम क्या है? एडिपोज। बताओ बात समझ में आई कि नहीं आई? क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है।
सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि उत्तक क्या है। उत्तक के बारे में बताना है कि उत्तक क्या है। तो उत्तक के बारे में बात करते हैं, उत्तक है क्या। अगर हम उत्तक की बात करें, टिश्यू की बात करें, उत्तक की बात करें, तो ये एक कोशिकाओं का समूह होता है। कोशिकाओं का समूह है, कोशिकाओं का समूह है। इस कोशिकाओं के समूह के अंदर जो सभी कोशिकाएं होती हैं, सभी जो कोशिकाएं होती हैं, सभी कोशिकाएं होती हैं, वो कार्य, उत्पत्ति, विकास, आकार व आकृति, आकृति में समान होती हैं। क्या होती हैं? समान होती हैं। यानी कहने का मतलब उत्तक जो होता है ना, वो बहुत सारी कोशिकाओं का समूह होता है। यानी बहुत सारी कोशिकाओं को मिलाकर के हम क्या कह देते हैं? उत्तक कह देते हैं। लेकिन उन कोशिकाओं की एक विशेषता होती है, उन कोशिकाओं के अंदर सभी की सभी कोशिकाएं कार्य के आधार पर समान होंगी, वो उत्पत्ति के आधार पर समान होंगी, उनका विकास भी समान रूप से होगा, उनके आकार भी एक जैसा होगा, उनकी आकृति भी एक जैसी होगी। क्लियर है? लेकिन ये नहीं है कि कोशिकाओं का समूह तो हो गया, लेकिन अलग-अलग कोशिकाओं का समूह को हम क्या नहीं कह सकते, उत्तक नहीं कह सकते। जो समान कोशिकाएं होंगी, जिनका कार्य समान है, जिनकी उत्पत्ति समान है, जिनका विकास समान है, जिसका आकार समान है, जिसकी आकृति समान है, उन कोशिकाओं के समूह को हम क्या कहते हैं? उत्तक कहते हैं। और साथ ही जो उत्तक होता है वो विशेष कार्य करने के लिए बाध्य होता है, विशेष कार्य करता है, विशेष कार्य करता है। यह नहीं है कि अलग, जैसे मान लो संयोजी उत्तक है वो सिर्फ अंगों को जोड़ने का काम करेगा, एपिथेलियल जो उत्तक है वो हमारी त्वचा का, मुंह की परत बनाने का ही काम करेगा, वसा उत्तक हमारे बाहरी आघातों से, चोट से सुरक्षा प्रदान करने का ही काम करेगा। इनका कार्य भी एक प्रकार का विशेष होता है, इनका कार्य भी क्या होता है? विशेष होता है। तो कहने का मतलब यह हुआ कि जो उत्तक होते हैं वो दिखने में, यानी कोशिकाओं का एक समूह ऐसा होता है जो दिखने में और जो कार्य के आधार पर क्या होते हैं, समान होते हैं। जो कार्य के आधार पर और दिखने में क्या होते हैं, समान होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, उत्तक कहते हैं। और साथ ही ऊतकों का जो अध्ययन है, ऊतकों का जो अध्ययन है वो कहलाता है हिस्टोलॉजी, हिस्टोलॉजी या फिर ओतिकी, इसको हम ओतिकी के नाम से भी जानते हैं, हिस्टोलॉजी या फिर ओतिकी। क्लियर है बात है? ठीक है। ऊतक जो होते हैं वो जंतु ऊतक भी होते हैं, जंतु ऊतक भी होते हैं और आपके पादप ऊतक भी होते हैं। तो जंतु ऊतक और पादप ऊतकों के बारे में हम आगे पढ़ेंगे। जंतु ऊतक आपके चार प्रकार के हैं और पादप ऊतक आपके तीन प्रकार के हैं, स्क्लेरेन्काइमा, पेरेन्काइमा, है ना, ये जो आपके पादप ऊतक हैं। और जो जंतु ऊतक हैं वो संयोजी ऊतक, तंत्रिका ऊतक, पेशी ऊतक और उपकला ऊतक, ये चार प्रकार के आपके जंतु ऊतक हैं।
ठीक है, तो अब देखो ऑप्शन को, ऑप्शन नंबर ए को देखो कि वे कोशिकाएं जो मूल रूप से तो समान होती हैं परंतु दिखने में और कार्य करने में भिन्न होती हैं। नहीं, भिन्न नहीं होती साथियों, समान होगी। ऑप्शन नंबर ए तो आपका गलत है। ऑप्शन नंबर बी को देखो कि वे कोशिकाएं जो मूल रूप से भिन्न होती हैं परंतु दिखने में और कार्य करने में समान होती हैं, मूल रूप से भी वो समान होंगी, तो ये बात भी गलत है। ऑप्शन नंबर सी को देखो, वे कोशिकाएं जो मूल रूप से दिखने में और कार्य करने में भिन्न होती हैं, नहीं, भिन्न तो नहीं होती, समान होती हैं वो। ऑप्शन नंबर डी कि वे कोशिकाएं जो मूल रूप से दिखने में और कार्य करने में समान होती हैं, उन कोशिकाओं के समूह को हम क्या कहते हैं, ऊतक कहते हैं। ऑप्शन नंबर जो डी है ना, वो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट होगा। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं फिर। अठारह नंबर क्वेश्चन है कि उन कोशिकाओं के समूह को जिनकी उत्पत्ति और संरचना समान होती है, जो एक विशेष कार्य करने के लिए अपने पास विशेषज्ञता विशेषज्ञता रखते हैं, उनको क्या कहा जाता है? तो साथियों, जिन कोशिकाओं का ऐसा समूह है जिनकी आकृति और उत्पत्ति समान होती है, तो उसको हम क्या कहते हैं? जिनकी संरचना समान होती है उसको हम कहते हैं ऊतक। कोशिकाओं का जो समूह होता है उसको ऊतक कहते हैं, लेकिन उन कोशिकाओं की संरचना, कार्य और दिखने में वो क्या होते हैं, समान होते हैं, तो उस कोशिकाओं के समूह को हम कहते हैं ऊतक। तो ऑप्शन नंबर जो अठारह नंबर क्वेश्चन, उसका ऑप्शन नंबर बी आपका क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट होगा। ये बात मैंने अभी भी यहां बताई है, तो उम्मीद करता हूं समझ में आपको आ गई होगी। चलिए आगे बात करते हैं उन्नीस नंबर क्वेश्चन कि रक्त और हड्डियों हड्डियां किसके उदाहरण है? रक्त और हड्डियां किसके उदाहरण है? तो अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर एक की संयोजी ऊतक की, और मैंने आपको बताया भी था रक्त, हड्डी और उपास्थि, ये तीनों के तीनों आपके क्या हैं, संयोजी ऊतक के उदाहरण हैं। हम एपिथेलियल ऊतक की बात करें तो मैंने बताया था हमारी त्वचा का निर्माण करना, मुंह की परत का निर्माण करना, हमारे अंगों के बाहरी और आंतरिक परतों का निर्माण करना किसका काम होता है, एपिथेलियल ऊतक का काम होता है। तंत्रिका ऊतक के बारे में मैंने बताया था मेरुरज्जु और मस्तिष्क का निर्माण करना हमारा तंत्रिका ऊतक का काम है। तो आपकी जो हड्डी और जो रक्त होते हैं वो किसका उदाहरण हो गया, संयोजी ऊतक का। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट है। चलिए आगे बात करते हैं फिर क्वेश्चन नंबर बीस है कि मनुष्यों में एक संयोजी ऊतक का उदाहरण है, उसको पहचाने। मांसपेशियां, तो मांसपेशियां तो पेशी ऊतक है। कोशिका, कोशिका साथी ऊतक नहीं है, कोशिकाओं का समूह जो होता है उसको ऊतक कहते हैं। रेशे भी ऊतक नहीं है, तो फिर क्या है, हड्डी जो है ना, हड्डी वो आपका संयोजी ऊतक का। आपको यही बताना था कि निम्न में से संयोजी ऊतक कौन सा है, तो संयोजी ऊतक आपका हड्डी है। हड्डी, रक्त, उपास्थि, कंडरा और स्नायु, ये पांच नाम याद रखना, ये आपके क्या हैं, पांचों के पांचों संयोजी ऊतक हैं। तो ये हो गए आपके बीस क्वेश्चन। बताओ अच्छा लगा या नहीं लगा, समझ में आया या नहीं आया? अगर समझ में नहीं आया, कोई डाउट है तो आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो। व्हाट्सएप नंबर जो है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। इसके अलावा आपके लिए कमेंट सेक्शन खुला है, आपका कमेंट का जवाब आपको दिया जाएगा। कैसे भी करके कोई डाउट है वो मेरे पास पहुंचा दो आप, किसी भी प्रकार से कॉल करके, वीडियो कॉल करके, व्हाट्सएप मैसेज करके, कमेंट करके, कैसे भी पहुंचा दो, उसका तुरंत सॉल्यूशन मैं आपको दूंगा, ये इतना दावा है।
बस आप अपना सहयोग बनाए रखिए और क्लास को देखते रहिए। कोई सुझाव देना है तो आपका कमेंट आमंत्रित है, कमेंट कर सकते हैं, बता सकते हैं। तो आज की इस क्लास में इतना ही। लास्ट में जाते जाते कहना चाहूँगा, इस क्लास का पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसका लिंक है, वहाँ से आप इसका टेलीग्राम से जुड़ के और वहाँ से इस क्लास का पीडीएफ ले सकते हैं, जिससे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। लेकिन उस पीडीएफ के अंदर आपको ये सारी बातें नहीं मिलेंगी, ये बातें यहीं पर मिलेंगी, इसलिए आपको ये पढ़ना भी जरूरी है, लिखना भी जरूरी है और दिन में एक दो बार आपको रिवीजन करना भी जरूरी है। अगर ये कर लेते हैं तो आपके पिचहत्तर से अस्सी परसेंट जो क्वेश्चन है वो यहीं से क्लियर हो जाएंगे, वो आपको ज़्यादा माथापच्ची करने की आवश्यकता नहीं है। अगर क्लास पसंद आई तो अपने दोस्तों, यारों, रिश्तेदारों तक क्लास को शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करके जाएंगे। बहुत सारे दोस्त अच्छे हैं जो वीडियो देखते तो हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, आपसे रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और मिलते हैं कल शाम को आठ बजे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। Thank you दोस्तों, जुड़ने के लिए धन्यवाद। कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए राम राम, जय हिंद।